एजेंडा जो मैं समझ पाया कई बार एक ही बात को अलग-अलग एंगल से आदमी समझता है जैसे यहां ये पिछे लिखा है बिसकंसेप्शन्स एंड क्लैरिफिकेशन्स इसलाम के बारे में तो मैंने किसी और दिष्टी कोण से उसको समझा था जबकि मैं आया तो यहां जो हमारे शैद डाक्टर जाकिर साब बोल रहे थे नयक साब वो कुछ बातों को सपस्ट कर रहे थे तो जो हमारी अपनी अपनी जरूरते हैं हमारी जो अपनी स्टेज है उसके मताबिक ही किसी बात को डिफाइन किया जाता है मैं कह गया और जैसे यह पीछे बाते लिखी थी मेरे पास जो काड़ आया मिस्केंसेप्शन तो पता नहीं मुझे कुछ जटका सा लगा मैं कहा इसलाम और इसलाम के बारे मिस्केंसेप्शन किसको कौन है जिसको मिस्केंसेप्शन इसलाम के बारे में मैं जानना चाहता हू और क्लेरिफिकेशन इसलाम इतना बड़ा धर्म इतना बड़ा जंडा वो क्लेरिफिकेशन देगा किसके सामने देगा कौन से अदालत है जो उसका क्लेरिफिकेशन लेना चाहती है कौन माई का लाल है जो उसकी देश भक्ति पर उंगली ठाना चाहता है कौन माई का लाल है ज हाजिर हो और हमें बताया कि तुम्हारे अंदर ये कमी है ये कमी है ये गलती है वो गलती है तो जो मैंने समझा मैंने कह दिया मुझे नहीं पता किस प्रकण में मैंने समझा और किस पर किनम मैंने के दिया तो मुझे बड़ा कड़वा सा लगा जो मुझे काड़ लेकि दोनों साथी आए मुझे इनके उपर गुसाया एदमें के यह क्यों शपवा दिया क्या बात कोई अपराद की वृत्ति है कोई डर रहे हैं किसी से किसे डर रहे हैं क्य हमारे पर को आरोप पत्र चार सीट जारी किये किसे ने तो इसलाम एक इश्वर का हुकम है भगवान का आदेश है और मैं एक बात करना चाहता हूं छोटी सी बात है सब के समझ में आने वाली बात है जब आदमी बिमार होता है और उसको डाक्टर के पास ले जा रहे होते हैं और डाक्टर उसकी तकलीफ दूर करना चाहता है तो क्या डाक्टर का धरम क्या डाक्टर की जाती या गोत पूछते हैं कि डाक्टर ने कहां पढ़ाई की ये पूछते हैं सिर अभी इस बात की चिंता रहती है कोई मेरे मरीज को बचा ले कोई इसको मरने से बचा ले इस ब बढ़कर देना पड़ेगा एक जब यह अपने डाक्टर जाकी साहब बोल ले थे तो आदमी सोचता भी रहते हैं आदमी के इंदर फॉंटेन की तरह से दिमाग है आदमी का तो जब मेरे यह कह रहे थे के वही अमरीका में से बढ़ा थे विसें पर बढ़ी हैं इतने देर से बठे हैं इतने में फ़ो को आदम गश्मारी है आदमी की यह रहएः रेप करना एक इंसान का महापशुता नीच्था का कारी है पशु को कहना पशु का अपमान करना है उसको कुटा गए तो कुटा एतराज उछा देखा यह ऐसा क्यों कहें दिया तो मैं यह कहना चाहता हूँ वैसे मेरे मन Parents आई बैये तो आपने सोच लिए कि अमरीका में इतने रैप होते हैं कि आपने को एसा देस्ट देखा जो देश दूसरे देशों करे रेप करता है अमरीका अपने में एक रेप का प्रतीख है इराग के अंदर क्या कर दिया और क्या करना चाहता है आज अमरीका की नजर में तमाम दुनिया के लोग हैं उपने आपको थांदार समझे करके किसी की भी गर्दन मुर्गे की तरह पकड़के करना चाहता है इसमें ये गलती मैं तो जानता है नहीं मैंने बचारे को देखा नहीं का भी सदाम हुसेन को कोई ना मेरा रिष्टदार है मैं फोटू फाटू देख्यों कि इसके पर मैं पूछना तो मेरे दिल में बड़ा दर्द उठता है औरे तुम ने कहा उसके पास रसाइनी का थ्यार है उसके पास इसलामिक बम है उसके पास पतानी क्या है क्या नहीं है उसके पास जदू टोना है और उसको पकड़के कैद कर लिया अरे तो किसी को बारे में के दो मन महन सिंग के पास रसाइनी का थ्यार है कल मन महन सिंग को पकड़ लो लंका वाली वचारी वो कुमार तुंगे है उसको कहे तो ये भी जब्दू गरनी है इसको पकड़ लो तो ये सारी दुनिया के लोगों को और एक बात हमारे शंकराचारी महराज ने कही के सब को ये जो जो भासा समझता हो उसको कुरान शरीफ दे जाने चाहिए और मैं कहना चाहता हूँ आपको के पकड़ लो गर्दन बुश की उसको रिक्टवाओ पहले तो कुरान शरीफ किसी बाशा में समझता हो बाशा में ने तो गाउं वाड़ी बाशन में जैसे भी समझा सकतों समझाओ